हलो एन वेलकम और इस सेशन में हम जेंडर को पूरी अच्छी तरह से लर्न कर जाएंगे जेंडर को लर्न करने क्रम में हम जेंडर के डेफिनिशन और टाइप्स भी परहेंगे बेसिक्स तो हाई ही पर नहीं है साथ में हम फोर रूल्स को परहेंगे जिनकी सहायता से हम मैस्कुलिन जेंडर वाले नाउन्स को फेमिन जेंडर में चेंज करते हैं फोर रूल्स होंगे और इन फोर रूल्स में बहुत सारे एकजाम पर्स होंगे जो बहुत जगह से कलेक्ट किया गया है और इस तरह से कलेक् साथ में हम कुछ facts भी पढ़ेंगे जेंडर के बारे में जो हमें याद रखना होता है सो बेसिक सुरू करते हुए सबसे पहले जेंडर का definition की बात करेंगे अगर हम तो जेंडर की हिंदी तो अब जानते हैं link होता है और सबसे पहले बता दो कि जेंडर हम नाउन का पढ़ रहे हैं विस्तार से आपकी जनकारी के लिए जेंडर प्रोनाउन का भी होता है जेंडर adjective का भी होता है सो adjective और प्रोनाउन के बारे में थोरी सी बात करेंगे last में लेकिन अभी नाउन पे focus करते हैं तो definition में noun का वह गून gender होता है जो बतलाता है कि वह noun masculine है कि feminine है कि common है कि neuter है मतलब आप जानते भी हैं simple सा कि English में gender 4 होते हैं masculine, feminine, common, neuter gender तो अगर noun का गून बतलाते कि particular noun मतलब क्या noun में humans भी आएंगे humans और animals भी आएंगे तो अगर हमें पता चल जाए कि कोई human masculine है तो masculine gender ऐसे ही कोई animal masculine तो masculine gender तो ऐसे ही कह जरा है कि noun का वह गून जो बता सके हमें कि वह noun masculine है कि feminine है कि common है कि neuter है कहलाता है gender gender क्या है गून है एक गून राइट तो यह तो हो गया आप सब परकार भी जानते हैं परिभासा भी जानते हैं अधिक बात नहीं करते हैं आगे बढ़ते हुए हम gender के type जो फोर थे उनके बारे में थोरा थोर थोर बाते कर लेते हैं आपको बताया कि gender किसका किसका होगा अभी हम humans और animals की बात करेंगे नाउन में किसका humans and animals की जो male होता है उसे क्या बोलते है masculine यही definition है इसका जैसे कि king, host, lion, host का मतलब क्या होता है मेजबान मेजबान मतलब जिसके यहां महमान आते हैं उसे कहते हैं मेजबान तो king, host, lion यह सब masculine gender के example है feminine में क्या होगा कि female का पता चलेगा feminine बोलते हैं इसे queen का उल्टा आप जानते हैं king का उल्टा queen, host का hostess, lion का lion इस सब क्या है feminine gender होगा है और फिर common gender common का मतलब क्या होता है common मतलब जैसे teacher word होता है तो teacher words सुनकर आप समझते हैं कि male भी हो सकता है female भी हो सकता है मतलब यह एक ऐसा word है जो male के लिए भी है female के लिए दोनों के लिए common है इसलिए इसको कहते हैं common gender मतलब क्या कि जिसे male और female दोनों का बोध होता है common gender कहते हैं बहुत सारे examper से यहां पे हैं टीचर भी मिलेगा आपको डॉक्टर भी मिलेगा यह सब ध्यान रखना है आपको स्टुडेंट भी मिलेगा फिर चेयर परसन भी male female दोनों के लिए होता है यह सब कुछ आपको ध्यान से देख लेना है टीचर दोबार आ गया है कजन भी मिलेगा तो इस तरह से common gender हो गया next one is neutral gender न्यूटर मतलब आप जानते हैं न्यूटर मतलब non living वाला जो निर्जीव है तो इस जितना निर्जीव मिलेगा आपको इसके pain यह क्या होगा common शरी न्यूटर जेंडर होगा school यह भी न्यूटर जेंडर होगा न्यूटर जेंडर में collective noun वाले भी आते हैं collective noun का मतलब क्या होता है जैसे आप परते हैं bunch of kids चाबी का गुच्छा तो bunch जो word है collective noun है तो जितना collective noun होगा वह भी न्यूटर जेंडर में होता है तीक है जैसे होता है एक un army army of ends चीटियों का दल तो army जो word है यह collective noun है इसलिए यहाँ पर army रखा गया है collective noun में तो और यह न्यूटर जेंडर हो गया तो इस तरह से जेंडर चार हो गया और चारों के एक्जामपल आपको मिल गया है आप इसको ध्यान से देखिएगा निक्ट है रूल्स जिसके तहत हम masculine gender को feminine में change करेंगे फिर से सूलिजे masculine को feminine में change करेंगे तो left सार्य मैस्कुलिन gender के एक्जामपल आएगा और right में feminine होगा और सबसे पहले पहला rule है और यह सबसे अधिक यूज होता है यह rule किसी भी masculine gender के अंत में अगर EWS लगा देते हैं बहुत से words के साथ इस rule को अपलाई कर सकते हैं सबसे किसी का प्रियोग होता है बता दिया तो वह बन जाता है feminine gender जैसे कि बहुत सारे एक्जामपल आपके पास देखिए count है चाहे और यह हमारे इंडिया का वाड नहीं है कुलीन जो इरूप के होते हैं तो इसका होता है इसमें EWS लगा देंगे count पर देते हैं इसको परते हैं count इसको परते हैं और हिंदी सब की cooling होती है तो count में क्या हो जागा कुलीन इस्तिरी यहां पर कुलीन रहेगा ही और इस्तिरी जोड देंगे so count का count है यह थोड़ा सा कम पुछता है लेकिन आपको उच्चारन भी करने आना चाहे पता भी रहना चाहे इसलिए छोड़ा नहीं हमें छोड़ना नहीं कुछ भी then giant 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 मतलब क्या होता है that giant का मतलब होता है that और यहां पर giant में EWS डाल दिया है फिर air इसे air पढ़ते हैं air मतलब उत्राधिकारी इसमें EWS डाल दिया है इसका हो जाएगा that नहीं कह सकते है that यह अच्चा है इस तरी that ठीक है air मतलब उत्राधिकारी तो airs उत्राधिकार नहीं हो जाएगा land जानते हैं land में भी EWS डाल दिया priest मतलब क्या होता है पुजारी तो priest का priestess हो गया तो इसका हो जाएगा मतलब topics मेर मतलब महपौर महपौर हमारे शहरो में मायर का चुनाव होता है महपौर तो यह maires हो जाएगा मतलब इसतरी महपौर यह आप समझ रहे हैं ृंदी भी आपको पता रहन सक Syrene manager मतलब क्या होता हैclock बैंक में manager होते हम और मेनेजरेस मतलब क्या हो जाएगा प्रबंधी का ठीक है Prince मतलब राजकुमार तो Princess मतलब राजकुमारी Duke इसे Duke का पड़ते है hmm ez demा क्ड binder Duchess do you the Duchess दुछ नचर मतलब शाशिका आप समझ रहे हैं शाशिका फिर एक God we're back goddess the different kữ में क्यों है क्यों उपर के जितने example आपको मिले count से लेकर prince तक जो words थे उनके अंत में EWS जोर दिया केवल EWS कहीं कोई बदलाव नहीं किया लेकिन नीचे जो दो words है इनमें EWS last में जोरा हुआ है लेकिन इनके spelling में थोरा बदलाव कर दिया है तो पहला रूल में हम EWS वणा हमने अभी देखा है दूसरा रूल देखिए दूसरा रूल में हम EWS जोडते हैं Maurice इसमें जो ववेल होता है ववेल लास्ट ववेल उस लास्ट ववेल को हम डॉप कर देते हैं एक्जामपल देखने तो समझ में आएगा देखिए यहां पर बस एक फूकस करें एक्टर है एक्टर में इसमें जोडना पड़ेगा हमें EWS, EWS जोड़ेंगे ठीक है लेकिन इसमें लास्ट गोल क्या है O है, इस O को छोड़ देंगे, तो क्या होगा जब O को छोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या होगा ACTR होगा और फिर इसमें EWS जोड़ना है तो ACTR है और फिर EWS है Conductor है इसमें O छोड़ देंगे तो Conductor हो जाएगा Conductor मतलब संचालक संचालक और Conductor मतलब संचालिका संचालिका किसी भी वर्ड का हिंदी पुछना होगा तो कमेंट कर सकते हैं फिर भी मैं कोशिच करता हूँ जरूतना परे आपको Instructor, यहाँ पर O है हटा देंगे तो Instructor हो जाएगा जरूतने खाली वो ही होता है कुछ और भी हो सकता है Emperor है, Emperor मतलब संचाल तो Empress हो जाएगा संचालकी हो जाएगा Tiger, यहाँ पर E है देखे, E है E को हटा दिया तो Trigress हो गया Hunter में E हटा दिया तो Huntress हो गया तो इस दो Number Rule में आपने अभी इतना पर है और भी मिलेगा So, क्या करते हैं Last Vowel को हम Drop कर देते हैं छोड़ देते हैं और लगा देते हैं फिर E SS Masculine Gender में तो बन जाता हो Family Gender आगे बढ़ते हुए इसी में और भी Examples हैं जैसे Negro है यहाँ पर E छोड़ देंगे O छोड़ देंगे तो निग्रेस हो जाएगा Negro मतलब जो अफिर्का के अधिवासी का एक परकार है नाम है तो इसका निग्रेस हो जाएगा Trader हो गया Trader मत आप जानते हैं क्या होता है देश द्रोही Trader हो गया तो यहाँ पर Trader हो जाएगा O हट जाएगा Trader हो जाएगा Waiter हो गया तो Waiter में E हट जाएगा और Waiter हो जाएगा Master में थोड़ा चेंज है और इसलिए कलर भी चेंज किया है आनते में तो E डबलेस है यह ठीक है Master में क्या किया हमने E को छोड़ दिया छोड़ दिया है लेकिन इसमें A को I कर दिया है क्या कर दिया है M I S T R E छोड़ दिया ऐसे हो गया और फिर E डबलेस डाल दिया है तो थोड़ा बदलाव है इसलिए कलर डिफिरेंट कर दिया है आपको ध्यान रखना है कि Master का मिस्टेस होता है इसमें अब तीन नमबर रूर मिलेगा देखिए एक में क्या परहा था कि खाली E डबलेस जोड़ते हैं दूसरा में क्या परहा था कि E डबलेस जोड़ते हैं लेकिन उसके पहले का जो ववेल होता है उस बवेल को हम ड्रॉप कर देते हैं छोड़ देते हैं खाली Master का मिस्टेस में बदला मिला और कुछ मिला नहीं थार्ड है E रेगुलर कोई रूल नहीं है थार्ड वाला और बहुत बड़ी संख्या है और एक्जाम में इनमें से अधिक पुछायता है E रेगुलर का मतलब था और नियमी था जिसमें का कोई नियम ही नहीं है दोका तो नियम था देखते हैं एक्जामपल देखे बुए का क्या होता है Girl Horse का Horse का पूछ जाता है एक्जाम में गुजखा मतलब क्या हो जागा कलहंसी नी हो जाएगा इसका नेफ्यू मतलब भतीजा तो नीस मतलब भतीजी ब्राइट गुरू मतलब दुलहा पुलिंग है ना ब्राइट गुरू मतलब दुलहा तो ब्राइट मतलब क्या होता है दुलहा ये तो जानते ही हैं हस्बेंड का वाइव, सेर का मैडम, तो यहां पर यह सब जानते हैं, आपको कहां ध्यान रखना है, होर्स का और गैंडर का गोज, यह सब जल्दी यूज हम करते नहीं है, बार बार सामने आते नहीं है, और जो नहीं सामने आते हैं, उसी का कुछायत है एक्जाम में, नेफ्यू का नीज तो आप बोलने में यूज करते हैं, तो आपको दो इसमें से ध्यान रखना है, बाकी सब आपको पता होगा, हम जो पर रहे हैं, इस रूल नंबर थ्री, जो इरेगुलर है, उसका पहला स्लाइड देखा, अगे बरहेंगे, तो आगे आपके सामने हैं, इसी का नेक्स्ट प लोड का लेडी होता है, जेंटिल मैन का लेडी तो जानते हैं, लोड का भी लेडी होता है, तो दो एक ही साथ लिख दिया है, लैड का मतलब लर्का, और लैस होता है लर्की, हीरो का आप जानते हैं, हीरोईन, वीडोर का वीडो, सर का मैडम, पहले भी मिल गया, बैचलर का spinster इसको आपको ध्यान रखना है bachelor का spinster कुमारा कुमारी राइट बैचलर मतलब कुमारा spinster means कुमारी यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है आपको ध्यान रखना है lad का lass जो प्राया हम कम यूज करते हैं lad का lass, widower का widow बहुत easy है लेकिन ध्यान रखना है इसको बाकी आपको याद रहता है तो इस तरह से irregular में एक slide और complete किया इसमें और फिर slide है देखे, duck duck का होता है dough इसे परते हैं duck, इसे परते हैं dough duck मतलब क्या होता है? बतक बतक और यहाँ पे क्या कहेंगे? आप कर देंगे मादा बतक जब हिंदी ध्यान न रहे तो आप ऐसा कर सकते हैं stag और heart दोनों का होता है harin hiran कहिए दोनों का होता है hiran और इसका है row या hind इसे hind परते हैं hind row इसे row परते हैं row या hind इसका होता है harini चाहिरni hirni कहा देते हैं hirni hiran का hirni ठीक है block या calf block मतलब और calf मतलब जानते हैं बच्छरा होता है बच्छरा तो बच्छरा का होता है hefar होता है इसे परते हैं hefar बहुत important है colt मतलब होता है घोरा का बच्चा और इसका होता है phili घोरा का बच्चा होता है जो male होता है उसे कहते हैं cold और जो female होने पे उसे बोलते हैं phili phili परते हैं dog का bitch तो जानते हैं wizard का bitch wizard मतलब होता है जादूगर जादूगर और इसका होता है जादूगर्नी जादूगर्नी चाइल्ड का चिल्डन तो जानते ही हैं, यहाँ पर याद आपको बहुत रखना है, क्या क्या रखना है, एक तो बक और डो, याद ही रखना पड़ेगा, यह बार बार नहीं मिलता है, एस्टैग हार्ट, दोनों का एक साथ लिख दे रहा हूँ, बिकर दोनों के हिंदी, अल्मुस्ट एक है, अल्मुस्ट कह रहा हूँ, कहीं कहीं बारा सिंगा भी लिखा मिलता है, तो एस्टैग का रो, हार्ट का हाइंड, एच से हार्ट, एच से हाइंड, एस्टैग का रो, ब गरर देन पता रहता है, डोल का बीच भी पता रहता है। ये उपर के 5 आपको ध्यान रखने हैं। इसी में अबी आगे भी है, सुल्तान का सुल्ताना। एं जांते हैं सुल्तान सुल्ताना। जार का spelling होता है सी से भी और टी से भी तो जार क्या होता है रूस के सासक जो थे उनको कहते थे जार तो जारीना जारीना टी से चाहे सी से कहीं से लिखिए शासक हो जागा रूस का सासक यहाँ पर हिंदी में कहेंगे तो रूस का शासक रूस का ही होता है, इसे रूस लिखना पड़ेगा यहाँ पे रूस की साशी का ठीक, फोक्स का विक्सेन भूलना नहीं इसको, फोक्स का विक्सेन, हिंदी तो पता है होर्स का मेर होर्स का मेर भी पुछा गया है होर्स का मेर मोन या नन sorry, mon ke a fryer इसे fryer कहते हैं fryer तो mon ke a fryer का non होता है ये भी important है ram का u ram मतलब भेर, u मतलब मादा भेर drag, drag मतलब drag का duck drag का duck और drone का b drone मतलब मदमखी और यहाँ पे मादा मदमखी ठीक है तो इस तरह से हमने देखा सुल्तान का सुल्तान यहाँ से fox, horse monk fryer ram, drag drone इस सब आपको ध्यान रखना है ये पूरा का पूरा ध्यान रखना है fox का wixen, horse का mayor monk fryer या prayer का non इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है पादरी जो होता है चर्च में और महिला पादरी को बोलते है non ठीक है ram, you, track, dog, drone, be next one next one होगा rule number four और यह होगा compound words का gender change करना masculine से family compound words मतलब क्या होता है एक से अधिक words से बना हुआ word कहला आता है compound word example देखिए न, देखिए grandfather grand और father से बना है grandfather हो गया इसमें क्या करते है जो main word है उसका gender change करते है father का gender होता है mother तो grand तो रखेंगे और father का mother कर देंगे एह हो गया landlord तो lord का अपने सिखा न lord का lady होता है gentleman lord था न, वहाँ पे उसी का so land तो रहेगा ही Lord का lady, lord land lady हो जाएगा इसका मतलब जमीदार होता है इसका मतलब जमीदार नहीं होता है he goat मतलब जो mail वाला بकरा है mail वाला बकरा बोलेगे he goat मतलब और she goat मतलब बकरी बोल देंगे तो he goat, she goat तो यहाँ पे main word कौन है he है तो he को she कर दिया peacock, cock का हेन होता है हम जानते हैं तो इसमें p हेन हो जाएगा, more morning, he bear he bear मतलब male वालो और she bear मतलब female वालो chair man, chair man का chair domain हो जाएगा तो जो main word होता है जिसका gender change होता है उसको कर दिजिए compound words का gender change हो जाता है तो rule number 4 complete कर लिया है अब कुछ facts हैं जिनको धियान रखना है देखिए, noun में हम noun कहीं पढ़ रहे ना, तो material noun हो चाहे collective noun हो चाहे abstract noun हो यह तीनों हमेशा होते हैं neuter gender में आपको दिखा दिया collective noun के example शुरू में ही material noun भी होता है और abstract noun भी होता है neuter gender में दीखे इसके बाद nature word चाहे sheep sheep का नाम अच्छे है country का नाम nature word खाली nature nature कहीं भी लिखेंगे तो यह word चाहे किसी भी समुद्री जहाज का नाम या किसी भी देश का नाम हमेशा होता है feminine इंडिया बोलेंगे तो इंडिया masculine की feminine feminine इवेस से बोलेंगे दा लगता है तो यह masculine की feminine feminine लेकिन एक example है जर्मनी जर्मनी हमेशा masculine होता है तो इसमें क्या सिखा अपने कि nature word भी feminine और देशों के नाम feminine और फिर sheep का नाम जैसे कि आइनेस वी करांथ मानेज़े आइनेस वी करांथ ऐसे कुछ नाम लिखा यह भी feminine रहेगा तो sheep के नाम और फिर countries के नाम last एक exception धियान रखना है जर्मनी छोड़ कर इसमें और fact है कि pronouns के भी adjective होते है gender होते है objectives के भी gender होते है example कैसे बात करें तो आप देखिए अभी तो देखा आपने ना he का क्या होता है c होता है तो he क्या है masculine है she क्या है feminine है तो कह सकते हैं ना कि प्रोनाम का gender हाँ ठीक सबकर नहीं होता है लेकिन उसका तो होता है वैसे ही आप एक word जानते है beautiful और beautiful को female के साथ करते है मतलब यह gender वाला है इधर masculine इधर feminine है तो adjective का भी gender होता है यहाँ पे pronoun का भी gender दिखा दिया आपको और इसमें और बात करें तो जो सबसे पहला rule था change करने का masculine से feminine इसमें कहा था कि EWS लगाते हैं यह सबसे common rule है आपको अगर पता ना हो कुछ की कैसे किसी particular word का gender change करें तो आप EWS लगा कर आप काम चला सकते हैं तो यही था इस lecture में hope a lecture complete है और आपका exam में एक भी प्रस्ट छूटने नहीं देगा Thank you very much